कि वो अंग्रेज़ जो हमको समझाने की कोशिश करते थे कि शासन करना भारतीयों को नहीं आता है, वहाँ भारतीय मूल का एक व्यक्ति उन्हें शासन करना सिखा रहा है। आप सभी जानते हैं कि देश में जी ट्वेंटी का आयोजन चल रहा है, जो भारत की अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठा की दृष्टि से एक बहुत महत्वपूर्ण कदम है, जिसमें विश्व की पचहत्तर प्रतिशत की अर्थव्यवस्था और दो तिहाई की आबादी वाले देश हैं। और उसी सिलसिले में जी ट्वेंटी के भिन्न भिन्न कार्यक्रमों के तहत वाई ट्वेंटी यानी यंग ट्वेंटी में आज यहाँ पर एक स्मृति व्याख्यान माला व्याख्यान में मैं सहभागिता करने के लिए आया हूँ। श्री नरेंद्र मोदी जी ने यह संकल्प लिया था कि भारत के हर गरीब वंचित व्यक्ति को जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं मुहैया कराएंगे, जिसमें भोजन और आवास दोनों ही हैं। प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर जिस प्रकार की समाचार प्राप्त होते हैं वो निश्चित रूप से कष्टकारक हैं। यहाँ पर केंद्र सरकार ने अपनी तरफ से जितनी रिक्विजिट संख्या थी अट्ठाईस लाख लोगों के लिए पूरी व्यवस्था कर दी है, परंतु राज्य सरकार के द्वारा जारी की गई सूची में न सिर्फ अनियमितताएं हैं, बल्कि अब यह जानकारी है कि वहां पर उसको लेकर आपराधिक घटनाएं तक होने लगी हैं और हत्याओं तक के समाचार मिल रहे हैं। यह अपने आप में बहुत कष्टकारक है और यह दर्शाता है कि उड़ीसा की वर्तमान सरकार गरीबों के हित के लिए किए जाने वाले कार्य के लिए भी संवेदनशील नहीं है, अपितु इसमें भी उनके सत्ता संस्थान के लोग अपना अपना स्वार्थ सिद्ध करने में लगे हुए हैं। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा, ये तो कोणार्क के सूर्य की धरती है और हमारा तो संकल्प ये है कि उगा सूर्य कैसा कहो मुक्ति का ये उजाला करोड़ों घरों में न पहुंचा। तो हम करोड़ों घरों तक वह उजाला पहुंचाने के लिए प्रयत्नशील हैं, परंतु उड़ीसा की सरकार के जो क्रियाकलाप हैं वो चिंताजनक भी हैं और कष्टकारक भी हैं। मैं सिर्फ एक ही बिंदु कहना चाहूंगा, आज इक्कीसवीं सदी का भारत हो गया है, अब हमने इंग्लैंड को पीछे छोड़कर पांचवीं सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई। और ये भी एक सुखद संयोग देखिए कि वो अंग्रेज जो हमको समझाने की कोशिश करते थे कि शासन करना भारतीयों को नहीं आता है, वहाँ भारतीय मूल का एक व्यक्ति उन्हें शासन करना सिखा रहा है। मगर अफसोस कि अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जिनको लगता है कि विदेशी मीडिया संस्थान, विदेशी कहानियों से, विदेशी यूनिवर्सिटीज़ में जाकर बोलने से वो भारत में कोई प्रभाव डाल लेंगे। तो उन लोगों के लिए मैं एक पंक्ति में कहना चाहूँगा कि अपने वतन पर सदियों तक है रही हुकूमत गैरों की, लेकिन कुछ चेहरों पर अब तक धूल है उनके पैरों की।